श्लोक संख्या 21 बाग्वान कह रहे हैं कि देखो, बेशक लोग जो है वुभिन देवी देवताओं के शरण में जाना चाहते हैं, पर वो जाएं और उनके वो होकर रहें, इस चीज को कौन स्थिर करता है, बआग्वान कहते हैं, मैं करता हूं. क्यों, क्योंकि मैं तो प्रतेग जीव के पूजा कर सके भक्ति कर सके। ऐसा क्यों करते हैं भगवान? जानते हैं क्यों करते हैं? कि अरे भाई कहीं तो मुड़ो, कहीं गलती से खुद को ही भगवान मत समझने लग जाना। किसी देवी देवता की तरफ तो मुडो तो कम से कम तुमको एक discipline में टिσιप्लिन में एक अनुशासन में रहना आ जाएगा तुम सुभा उठोगे उस देवी देवता की पूजा करोगे तुमें हाथ जोड़ना आ जाएगा तुमें प्रणाम करना आ जाएगा तुम पूजा भक्ती करने की जितनी भी क्रियाएं हैं उसमें अपने आपको सनलगन कर सकोगे, यह सब तुमको आ जाएगा, तुम जो है बैट करके उसकी चालीसा पढ़ रहे होगे, गा रहे होगे, हाथ जोड़ जोड़ के आर्ती कर रहे होगे, पूजा का समान खरीद के ल बढ़ जाएगी, यानि जब कोई इंसान अच्छा कर्म कर रहा है, बेशक अपनी बहुत तिक इच्छाओं को पूरा करने के लिए कर रहा है, लेकिन फिर भी वो उस समय एक विशेश सतोगुण में तो अथित होता ही है, है ना, क्योंकि वो देवी देवताओं की पूजा क करने वाला वेक्ति कम से कम उस समय जब वो पूजा कर रहा है, शान्त होता है, अपने चित को उनके चर्णों में रखने की कोशिश करता है, तो एक प्रकार से सतोगुण के संपर्क में आ जाता है, तो उसके अंदर जो है सात्विक प्रवर्ति चाहे थोड़ी ही देर के लि कामनाएं ऐसे जोर नहीं मालती जैसे पहले मालती थी, तो अब जो है वो कामनाएं नहीं करता, पूजा पाठ करता जा रहा है देवी देवता की, हो सकता है कि देवी देवता कभी प्रसन हो जाएं और उसकी सुक्रतियां इतनी एकत्र हो जाए कि उसको भगवान के किसी शुद्ध भक्त का संग प्राप्त हो जाए. एक बार लव मात्र भी किसी भक्त का संग प्राप्त हो जाता है ना, तो फिर उस संग का इतना बड़ा प् वेक्ति की बहुत अधिक सुकृती होगी और भगवान की कृपा होगी। तो इसी लिए यहाँ पर भगवान कहते हैं कि कोई बात नहीं। कोई वेक्ति जैसे ही किसी देवी देवता की पूजा करने के बारे में सोचता है, मैं तुनन्द उसकी शद्धा को स्थिर कर देता हू चुनन्द पर भात देता है, मैं प्राव यहा शद्धा झटान आवेक्ता है